तो आज हम अपने फ़ोन के अंदर HyperOS 2.0 का लॉन्चर यहाँ पे यूज़ करें। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि HyperOS 2.0 की जो है टेस्टिंग ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और फाइनली जो है इसका इंटरनल टेस्ट बीटा बिल्ड जो है रिलीज हुआ है, जिसको इस टाइम पे हम अपने Xiaomi के फ़ोन के अंदर यूज़ कर रहे हैं। ये लॉन्चर जो है लेटेस्ट रिलीज हुआ है और काफी सारे चेंजेस इसके अंदर यहाँ पे किए गए। तो आज का ये वीडियो उसी के ऊपर होने वाला है, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिएगा। आज के लाइक का टारगेट रखते हैं 500 लाइक्स का, मे भी आप इसको जल्द से जल्द कंप्लीट कर देंगे। और मैं आपको बताऊंगा कौन से ये आइकन पैक और कौन से विजेट्स हम यूज कर रहे हैं और कैसे आप इसको अपने फोन में यूज करते हैं, ये भी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं एक चीज पहले ही क्लियर करता हूं, इस लॉन्चर को सिर्फ आप उन्हीं फोन पे यूज कर पाएंगे जिसके अंदर आप जो है इस टाइम पे HyperOS का लॉन्चर यूज करें। पोको लॉन्चर पे ये काम नहीं करेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपका फोन जो है HyperOS के ऊपर रन कर रहा है और आपके फोन के अंदर HyperOS का लॉन्चर हो। तो कुछ छोटे मोटे चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो जैसे ही आप फर्स्ट टाइम जो है इसको अपने फोन के अंदर इंस्टॉल करेंगे, आपको एक नया यहाँ पे है पॉपअप मैसेज देखने को मिलता है जिसपे मेंशन किया है updated home screen layout. Your home screen layout has been updated by our new dynamic algorithm. The rows and columns on the home screen have been adjusted to provide more flexible space and improved display of elements. तो ये कुछ चेंजेस किए गए हैं, यहाँ पे कुछ चीजों को यहाँ पे रिमूव भी किया गया है और कुछ नई चीजों को भी ऐड किया गया है। तो ये देखिए, अगर आप लॉन्चर की सेटिंग्स में जाएं तो अब आपको कुछ इस तरीके के यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आपको जो है home screen layout का यहाँ पे अब ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, जहां पे आप फोर बाई सिक्स या फाइव बाई सिक्स यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सेट डिफॉल्ट स्क्रीन का कुछ layout आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी कुछ और चीजें भी मैं आपको दिखाऊं, जैसा कि आप देखेंगे इसके अंदर आपको इसके अंदर कोई भी जो home screen layout का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। अब एक नए तरीके का यहाँ पे आपको layout यहाँ पे दिया गया है, स्टैंडर्ड और आपको यहाँ पे एक डेंस करके एक ऑप्शन मिलता है। डेंस में जो है कुछ इस तरीके के आइकन्स आपको काफी स्मॉल आइकन्स हो जाएंगे, कुछ इस तरीके की यहाँ पे आपको यहाँ पे स्पेस देखने को मिलती है और आपको स्टैंडर्ड में कुछ इस तरीके की स्पेस आपको यहाँ पे देखने मिलती है। तो ये एक चेंज जो है यहाँ पे किया गया है। अब जो है आपको यहाँ पे दो ही ऑप्शन मिलते हैं, स्टैंडर्ड और डेंस का। अब आपको जो पहले layout के अंदर फोर बाई सिक्स या फाइव बाई सिक्स के ऑप्शन मिलते थे वो अब आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिले हैं। बाकी सारी की सारी चीजें एज it is वैसे ही कुछ चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं। सिस्टम नेविगेशन आप देख पाएंगे, जेस्चर्स एंड बटन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं और भी काफी सारे चेंजेस जो है यहाँ पे धीरे धीरे किए जा रहे हैं। एनिमेशंस काफी स्मूथ हुए हैं। मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा, जो फोल्डर के एनिमेशन है आप देख पाएंगे काफी अलग से एनिमेशन और काफी स्मूथ एनिमेशन आपको देखने को मिलते हैं। अगर आप एडिट फोल्डर में जाएं और इनलार्ज पे करते हैं और ओके कर देते हैं तो उसके बाद आप देखेंगे कुछ इस तरह के एनिमेशंस आपको देखने को मिलते हैं। नो डाउट एनिमेशन काफी स्मूथ हुए हैं, बट एक चीज जो है मैंने यहाँ पे नोटिस की है, अब आइकन का साइज जो है पहले के मुकाबले जो है यहाँ पे अब छोटा कर दिया गया है। अगर आप सेटिंग्स में भी जाएं और वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन में जाएं तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा आइकन साइज जो है हमारा इस टाइम पे फुल है, बट आप देखेंगे तो आइकन्स जो है काफी स्मॉल जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। काफी ज्यादा आपको यहाँ पे जो आइकन्स के इंक्रीज साइज तो पहले जैसा उस तरीका आपको देखने को नहीं मिलता। एनिमेशन नो डाउट काफी स्मूथ हुए हैं, जैसे कि उन्होंने बताया था कि HyperOS 2.0 के लॉन्चर में आपको एनिमेशन जो है काफी स्मूथ यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। तो एनिमेशन जो है काफी स्मूथ है, चाहे आप विजेट्स यूज करते हैं तो उसके अंदर भी एनिमेशन आपको काफी स्मूथ यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो नो डाउट लॉन्चर को काफी अच्छी तरीके से अपडेट किया गया है और काफी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। तो इस लॉन्चर को आप भी अपने मी सीरीज या रेडमी सीरीज के फोन पे यूज कर सकते हैं।
तो अब जो है लार्ज फोल्डर के एनिमेशन जो है यहाँ पे चेंज कर दिए गए हैं, आपको एक अलग तरीके का एनिमेशन आपको देखने को मिला है। और एक और चीज देखेंगे, ये जो फॉन्ट्स हैं ऊपर आपको थोड़े से अमीन फॉन्ट्स का साइज भी अब आपको यहाँ पे इंक्रीज यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये कुछ चेंजेस जो है धीरे धीरे इस नए लॉन्चर में यहाँ पे किए जा रहे हैं। तो अगर आप भी इस लॉन्चर को जो अपने फोन के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप इसको अपने Xiaomi के Mi series या Redmi series पे यूज करते हैं। Poco series पे इसको लॉन्च यूज मत कीजिएगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो ये वो लॉन्चर की फाइल है अराउंड जो है 25 MB की आसपास आपको देखने को मिलेगी। इसको आप अपने फोन के अंदर इंस्टॉल करते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अब काफी लोग पूछेंगे कौन से आइकन पैक और कौन से विजेट्स हम यूज करें। विजेट्स के ऊपर एक ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है कैसे जो है आपके चाइना के विजेट अपने इंडियन या ग्लोबल फोन में भी यूज करते हैं, तो उस वीडियो को एक बार जरूर चेकआउट कर लेगा। अगर आइकन पैक की बात करें तो मैं आइकन पैक आपको दिखाता हूं कौन सा इस टाइम पे अपने फोन पे यूज कर रहे हैं। तो ये देखिए आइकन पैक जो हम यूज कर रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे चाइनीज में कुछ नेम है, इसका ऑथर जो है आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो इस आइकन पैक को हमने चाइना के थीम स्टोर से डाउनलोड कर रखा है और इसको अपने फोन के अंदर हमने यहाँ पे अप्लाई कर रखा है। और काफी अलग सा एक वॉलपेपर भी हम अपने फोन के अंदर यूज कर रहे हैं। अगर आप इस वॉलपेपर का लिंक भी चाहते हैं तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जहां से आप इस वॉलपेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये कुछ नए चेंजेस जो है अब आपको नए लॉन्चर में यहाँ पे देखने को मिले हैं, जिसके अंदर आपको कुछ छोटे मोटे चेंजेस और स्क्रीन layout के अंदर जो है यहाँ पे कुछ चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं। तो बस आज का ये वीडियो इसी के ऊपर था। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। लिंक आपको सभी का मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है और ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।